जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सब लोग का आपके अपने channel all QP study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, CRPF paramedical staff का आप लोगों का फिजिकल स्टार्ट हो चुका है कांस्टेबल वालों का, और मैं आप लोगों को जो है हमेशा इससे रिलेटेड जो है अपडेट्स लाता रहता हूँ, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि ठंड में आप लोग जो है क्या क्या खाना चाहिए, आप लोगों को क्या क्या नहीं खाना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को खाने पीने पर ही आगे की जो है सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आप लोग वहाँ पर कैसे दौड़ सकते हैं, ठीक है। ठंड में यदि क्या चीज़ें खा लेते हैं आप लोगों को जो है ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, आप लोगों को रनिंग में जो है काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा। तो ऐसी क्या क्या चीज़ें हैं जो कि आप लोगों के लिए लाभदायक हैं और कौन सी चीज़ें आप लोगों के लिए हानिकारक हैं, तो सारी चीज़ें आज किसी वीडियो में आप लोगों को कवर करने वाला हूँ। बट इससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, हमारे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि आप लोगों को हमारे चैनल पर CRPF paramedical staff से संबंधित सभी छोटी बड़ी अपडेट हमेशा मैं अपडेट करता रहता हूं। तो यहाँ पर आज की वीडियो में हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि जो है खाने पीने में जो है क्या आप लोगों के लिए नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो यदि आप लोग जो है रनिंग काफ़ी नज़दीक है तो आप लोगों को जो है फल फ्रूट नहीं खाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि यदि आप लोग फल फ्रूट को खाते हैं तो यह जो है आप लोगों को जो है सर्दी के कारण एक बन सकता है, और जो कि यदि आप लोगों को सर्दी जरा सा भी आप लोगों को जकड़ता है तो शायद आप लोग जब दौड़ने लगेंगे तो आप लोगों को वहाँ पर सांस फूलने की दिक्कत आ सकती है। तो आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग जो है कोई भी फल ना खाएँ, वो चाहे केला हो, सेब हो, पपीता हो, अमरूद हो, ऐसी कोई भी ठंडी फलों का सेवन ना करें। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि जो है उनकी जो है सीना जो है वो थोड़ा जो है कम रहता है, तो वो लोग क्या सोचते हैं कि जो है केला खाने से जो है तो केले का सेवन करने लगते हैं, जबकि उनके रनिंग में यही चीज़ें जो है प्रॉब्लम आ सकती हैं। यदि आप लोगों को सीने में प्रॉब्लम है, आप लोगों को सीना नहीं फूल रहा है ज़्यादा है, तो आप लोग जो है पुशअप करें हैं, लेकिन आप लोग जो है केले का सेवन न करें हैं, क्योंकि यह जो केला जो आप लोग खाएंगे ये काफ़ी ठंड पड़ रही इस समय है, और ये ठंड में आप लोग जो है नाक जाम कर सकता है, जिसके कारण आप लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो गई है, तो ये जो है आप लोगों को काफ़ी हानि साबित हो सकता है। अब बात करते हैं इसके जगह पर आप लोगों को क्या चीज़ें सेवन करनी चाहिए जो कि आप लोगों के लिए लाभदायक हो सकते हैं। तो आप लोगों को जो है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यही रहेगा कि आप लोग अंडे का सेवन करें, ठीक है। जितना हो सके उतने अंडे का सेवन करें। ठंडी में है और मांस मछली खाते हैं तो, तो अच्छी ही बात है आप लोगों को जो है। यदि आप लोग इन सभी चीज़ों का सेवन नहीं करते हैं तो आप लोग ड्राई फ्रूट का खाएँ। ड्राई फ्रूट में कुछ बच्चे नहीं जान रहे हैं तो उनको मैं बता देना चाहता हूँ, ड्राई फ्रूट में आप लोगों को काजू बादाम ये सभी चीज़ें आती हैं, तो आप लोग इन सभी चीज़ों का जो है सेवन कर सकते हैं, ठीक है। ये आप लोगों को ठंड में जो है काफ़ी बेटर साबित हो सकता है यदि आप लोग मांस मछली या फिर अंडा नहीं खाते हैं तो, ठीक है। और वहाँ पर आप लोग जाते हैं तो वहाँ पर भी आप लोग जो है अंडे लेकर जाइए यहाँ से है, ठीक है। तो आपके साथ ये नहीं हो सकता कि जो है हर जगह अंडे उपलब्ध हो, तो आप लोग अंडे खाए रहेंगे तो आप लोगों के शरीर में गर्मी बनाए रहेगी, क्योंकि आप लोगों को वहाँ पर रहने के लिए जो है आप लोग कुछ बच्चे जो है जो कि होटल अगर वगैरह रहते हैं तो आप लोग जो होटल को जो है चॉइस कर सकते हैं। अदरवाइज सभी सेंटरों पर ये सुविधा नहीं होती कि आप लोगों को होटल मिल जाए, तो आप लोगों को स्टेशन पर ही रुकना होता है। तो आप लोग जो है इस दौरान जो है ठंड से बचाव के लिए जो है काफ़ी अच्छे तरीके से जो है आप लोग वहाँ पर रहे हैं, ठीक है। और कपड़े ओढ़ने जो है आप लोगों को जो भी रहते हैं तो उसको जो है खूब अच्छी तरीके से पहने रहें। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो आप लोग दौड़ने के लिए जूता यूज करते हैं, ठीक है, तो जूते में ध्यान दीजिएगा, जो जालीदार एक जूता आता है आप लोगों का, एक बिना जालीदार, ठीक है। तो जालीदार जूता क्या होता है कि जब आप दौड़ने लगते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आप लोगों को उसमें जो है हवाएं जाती हैं, जालीदार जो है जूते से अंदर जाती हैं, जो कि आपको जो है पैरों को जो है जो एड़ियाँ रहती हैं इनको जो है कमज़ोर कर, पंजों को कमज़ोर कर देती हैं, जिसके कारण जो है आप लोगों को दौड़ते समय जो है पैरों में दर्द उठने लगता है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि जालीदार जूतों का उपयोग ना करें, कोई अच्छा सा जूता जो इसमें जाली न लगा हो है, आप लोग उस जूते को यूज कर सकते हैं, क्योंकि सभी जगह आप लोगों को जो है ग्राउंड जो है पक्की नहीं मिलेगी है, कुछ जगह आप लोगों को थोड़ा घास भी जामा रहता है तो वहाँ पर भी दौड़ाया जा सकता है, तो जिसके कारण आप लोगों को काफ़ी दिक्कत आ सकती है। तो आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जो है जालीदार जूतों का उपयोग ठंड में ना करें, अदरवाइज गर्मी में आप लोग जो है किसी भी प्रकार की जो है जूते का यूज कर सकते हैं। और आप लोग जो है पैरों को ज़्यादा से ज़्यादा ठंड को बचाएं और कान को बांधे रहें, ठीक है। और अच्छे से आप लोग जो है एक कंबल भी ले जा सकते हैं, वहाँ पर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो रेलवे स्टेशन पर चले जाइएगा तो आप लोग वहाँ पर रह सकते हैं, या फिर आप लोग होटल को चूज कर लेते हैं और भी बेटर है आप लोगों को यदि वहाँ पर मिलता है तो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है। यदि सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर हमारे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। यदि आप लोगों को CRPF paramedical staff संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका सोल्यूशन देने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोग ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।